एक सॉन्ग है आपका जो कि बहुत कल्ट है, जो मुझे लगता है कि वो, और बहुत सारे लोग ऐसे मानते हैं कि Bombay hip hop scene map में उस सॉन्ग से आया था, aafat. उसके बारे में जरा बताओ यार, उसके बारे में कभी हमने खुल के बात की नहीं। aafat मतलब वो सबने सुना तो पूरा सब लोग जाग गए कि भाई ये कौन है, उस टाइम पे बॉम्बे से ये कौन है।
हाँ हाँ। तो मैं बॉम्बे का सीन स्टडी कर रहा था। मुझे पता था डिवाइन कौन है और जब किसी को नहीं पता था एस कौन है और किंगा राइम्स और आंकोर और ब्रदरवी और उस जमाने में मतलब TWITTER विटर पे इस पे ऑर्कुट पे शॉर्ट होते थे।
हाँ। हाँ।
वो टाइम पे मैं इन लोग को चुपचाप स्टडी कर रहा था। मैं देख रहा था इन लोग सब इंग्लिश में रैप कर रहे इंग्लिश में रैप कर रहे इंग्लिश में रैप कर रहे। बार्स तो हार्ड है, बैटल कर रहे, साइफर कर रहे, लेकिन सब इंग्लिश में रैप कर रहे। तो हम लोग भी इंग्लिश में रैप करते थे। हम लोग स्कूल साइफर में, कॉलेज साइफर में इंग्लिश में रैप करते थे, सब इंग्लिश में रैप कर रहे थे।
हाँ।
तो आ, हिंदी में रैप करने से शर्म आती थी, थोड़ा ऐसा लगता था कि अरे यार ये तो वर्नाक है बुरे, मतलब इज्जत गिरती थी और एक्सेंट नहीं निकलता था, बहुत सारी चीज होती थी।
हम्म।
तो मैंने एक रिसर्च किया बहुत सालों तक, तो मुझे पता चला किस चीज की कमी है। मुझे पता चला कि इन लोग असली रहने से डर रहे, तो मुझे लगा कि शायद मैं इन लोगों को बता सकूं एक तरीका जो हिंदी रहे, हिंदी उर्दू बम्बैया भाषा रहे, लेकिन वो भी स्वैग में रहे, इतना ट्रेंडी लगे ना, इतना इतना बिल्ला कैची लगे ना, इतना इमोशंस बाहर में आए ना कि उन लोगों को एहसास हो कि ब्रो इससे शर्म शर्माना नहीं है, इसको तो बिंदास करना है, इसको हक से करना है, इसको ऐसे करना है।
हाँ। करो।
तो मुझे ये बात समझ में आई। और फिर मेरे दोस्त के साथ, एनक्यूब के साथ और मेरे स्किज़ोफ्रेनिक्स क्रू के साथ मैं जैम करने लगा। और वो जैम करते करते मैंने हिंदी फ्री स्टाइल रैप शुरू किया। हिंदी रो, रोज साइफर करते थे, हिंदी में रैप करना शुरू किया। तो मुझे पता चला इसमें तो कोई सीमा ही नहीं है, कोई सीमा नहीं है, कोई किसी भी हद तक तुम रैप कर सकते हो, राइम कर सकते हो, इन राइम्स, मल्टीपल सिलेबल, ये सब हिंदी में जब आने लगा ना तो बहुत सारा इंटरेस्ट पैदा हुआ कि क्यूरियस हुआ मैं कि मुझे ऐसा करके भी देखना है, वैसा करके भी देखना है।
हाँ। ठीक है।
ऐसे ही करते करते वो क्यूरियोसिटी ने और उस लगन ने, उस मतलब ऐसे टाइम पे था कि मेरे साथ बहुत कुछ हो रहा था। कॉलेज वाले बोले तू काम का नहीं है, घर वाले बोले तू काम का नहीं है, एरिया वाले बोले तू काम का नहीं है। अरे भाई मैं काम का नहीं हूं, मेरे को गुस्सा आया, मैं बता सकता हूं कि मैं कितने काम का हूं।
हाँ हाँ। काम काम।
तो मैं पूरे गुस्से में और पूरे पैशन के साथ मैंने हद कर दी। मैं बोला ये मेरी हद है ब्रो। और वो मेरे से हु, हु, मुझे पता नहीं था उसके बाद क्या होएगा। मैंने सिर्फ बॉम्बे सीन को दिमाग में रखा था कि बॉम्बे के सीन की पब्लिक को पता चलेगा कि ऐसा कुछ आ रहा है।
हाँ।
तो सिर्फ बॉम्बे के सीन को दिमाग में रखते हुए मैंने aafat रिलीज किया था। और मेरे एरिया में लोग मुझे पहचानते थे, मैं बहुत फेमस था नेजी से पहले, यानी नेजी से पहले भी मैं फेमस था मस्ती करने में।
ओके। किस चीज के लिए फेमस थे आप? अच्छा, शरारती बच्चा।
302, हाँ मेरे बहुत सारे नाम थे भाई, मेरे को बहुत अलग अलग नाम से लोग जानते थे मेरे एरिया में।
ओके। हाँ।
मुझे लोग पहचानते थे कि अच्छा ये वो अगला, ये वो अगला मदीना का 37 थर्ड कॉलोनी का, सेंट जोसेफ का, सेंट जोसेफ का अगला, सब पहचानते थे मेरे को देख के।
हाँ।
तो मेरा ऑन ग्राउंड जो प्रमोशन था, बहुत मार्केटिंग बहुत रावस थी भाई पहले से।
पहले से। हाँ।
पहला गाना आया मेरा, सब स्प्रेड कर दिया कि पहले से पब्लिक पहचानती थी कुरला में कि अपन है करके एग्जिस्ट करते अपन।
हाँ।
सब बोले अरे माँ इसका गाना, इसका गाना क्या बोल रहा है, अरे माँ क्या हार्ड चीज बोल रहा है। घर वाले, कॉलेज वाले सब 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 अचंभे में शौक हो गए, बोले ये तो ऐसा कैसा काम कर दिया इसने, मतलब ये क्या शॉट दिखाया।
हाँ।
तो मुझे बहुत मजा आया, मैं उस टाइम पे बहुत पैशनेट था और वो मैजिकल, वो नेचुरल जो भी था ना, aafat का जमाना नेचुरल था ब्रो। अभी 2014 में, 2024 में उसको 10 साल हो जाएंगे।
नेचुरल था। हाँ।
वो ऊपर वाले का किया हुआ है सब, करिश्मा है एक। मुझे पता नहीं था इतना सब कुछ होगा, लेकिन बहुत कुछ हुआ।
वो भी एक आईपैड से।
हाँ, एक आईपैड से। तो मुझे, मुझे स्टूडियो जाने के लिए ना बहुत हिचकिचाहट होती थी कि मैं स्टूडियो जाऊंगा, इन लोग सब इंग्लिश लोग रहेंगे, इन लोग मेरे को कैसा ट्रीट करेंगे वगैरह वगैरह।
गाना भी उस पर रिकॉर्ड हुआ और वीडियो भी। हाँ।
मैं सोचता था, थोड़ा हिचकिचाता था, थोड़ा शर्मीला था वो टाइम पे। मैं सुमड़ी में काम करने का था और अपने से करने का था, खुद से करना है, खुद से करना है, खुद से करना है।
हाँ।
तो डैड ने आईपैड गिफ्ट किया था, उसका मैंने ये फायदा उठाया, ये, ये इस्तेमाल किया कि उसमें मैंने गैराज बैंड डाउनलोड किया और मैं बहुत स्मार्ट था, स्मार्ट हूँ मतलब, हाँ, उसमें घुस गया मैं फटाफट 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 गैराज बैंड में मिक्स मास्टरिंग करके, बीट डाउनलोड करके, लूप पे लगा के खुद ही, खुद ही प्रोड्यूस किया, खुद ही मैंने उसका गाना बनाया फटाफट फटाफट, और सब 5 दिनों के अंदर किया, ना नहाया ना सोया ना खाया ना पिया, उसके अंदर घुस गया, उसके अंदर फुल घुस गया।
यस। टेक्नोलॉजी से घुस गया। हाँ।
बहुत मेहनत किया, बहुत मेहनत किया, बहुत मेहनत किया और मुझे पता नहीं था ऐसा रिजल्ट रहेगा। फिर उसके बाद से तो आ, मतलब मैं पीछे मुड़ के देखा ही नहीं।
यस, वो तो मतलब जो फटा पूरा सीन बदल गया। अच्छा, उसमें एक सरकाजम है जो बहुत लोगों को पता नहीं है, you know, बहुत लोगों ने उसका कि मजाक भी उड़ाते रहते हैं ऐसे कि वो जो जो एक्सेंट था when you was when you was doing that English rap, वो एक्सेंट वो एक्सेंट के पीछे क्या स्टोरी है?
वो एक्सेंट फनी एक्सेंट है ब्रो, वो, वो इंडियन एक्सेंट है असल में।
हाँ।
आ, मैं वैसे एक्सेंट में अभी रैप नहीं करता हूँ और मुझे बाद में पता चला कि वो मेरा बचपना था जो भी था, मैं गुस्से में आ गया था ब्रो।
हाँ,
मेरे को किसी ने बोल दिया तुम लोग इंग्लिश में, मेरे को बोलने का था कि हम लोग इंग्लिश में भी हार्ड है, और वो प्रूव करने के चक्कर में aafat बना।
हाँ।
aafat में मैं हिंदी में इंग्लिश बोल रहा हूँ, हिंदी में इंग्लिश बोल रहा हूँ और मैं हार्ड हूँ।
हाँ।
बस मुझे ये प्रूव करने का था कि मैं हार्ड हूँ, तू मेरे को हल्के में मत ले, देख मेरे को इंग्लिश अच्छे से नहीं आती तो क्या हुआ, तू मेरे को हल्के में नहीं ले सकता। तो मैंने अपनी इंग्लिश, इंग्लिश सामने लाया, पेश किया और वो जानबूझ के मेरा एक्सेंट वैसे ही रखा मैंने, जैसा मेरे से एक्सेंट निकलेगा वैसा एक्सेंट डालूंगा, लेकिन इंग्लिश बोलूंगा और ठसाऊंगा इन लोगों को।
हाँ।
कोई भी इंग्लिश का बंदा मेरे को ठसा नहीं सकता, ये बात मैंने समझ लिया।
हाँ।
और मेरे कॉलेज में इंग्लिश बोलने वाली पब्लिक मेरे को ठसा रही थी, तो उन लोगों को ऐसा मैंने रिप्लाई दिया, उन लोगों को ऐसा हैंडल किया कि मैंने aafat का गाना निकाला और फुल इंग्लिश में मैंने उसमें वचन दिया कि भाई मैं भी इंग्लिश बोल सकता हूँ, इंग्लिश में भी रैप किया जा सकता है वगैरह वगैरह।
हाँ।
और जानबूझ के ऐसा एक्सेंट रखा और इंडियन एक्सेंट में बात किया जो अमेरिकन लग रहा है तो बहुत फनी है, मेरे लिए भी बहुत फनी है।
हम्म।
मैं मेरे को अभी भी हंसी आती है वो देखकर, तो मजा भी आता है कि कि कितना गुस्से में है ये बंदा, ये मतलब उसकी हरकत देख के कि किस वजह से कर रहा है ये, जो मुझे पता चला तो और हंसी आई, मुझे बहुत मजा आया, मुझे बहुत मजा आया।
मजा भी आता है। <laughs> मजा हाँ मतलब देखो सही भी है, देखो इट्स you know अपनी फिल्म भी ले रही है गुड वे, लेकिन aafat सुपर कल्ट उसकी एक लेगेसी है, लोग उस गाने को बहुत प्यार करते हैं और अभी भी you know अभी भी लोग उसके बारे में बात करते हैं।
मैं अपने आप की फिल्म लेते रहता हूँ।
देखो उसकी उस गाने गाने उस गाने की ग्रेटनेस है कि लोग उसके बारे में बात कर रहे हैं।